Hello dear student, today I am going to explain exercise 1.4 of unit 1 integers. Okay, question number 1, divide the following, divide the following number A minus thirty two divided by eight. Okay, देखिए इंटीजर्स में जो डिवीज़न हम करते हैं, हम नंबर के साथ साथ उसमें माइनस और प्लस का जो साइन यूज होता है उनका भी डिवाइस डिवाइड करते हैं। ओके, तो अब इसमें देखिए किस तरीके होता है कि जैसे minus thirty two divided by eight दिया है तो पहले हम इसको एज ए फ्रैक्शनल राइट कर लेते हैं। अब इसे आप जानते ही होंगे कि जब भी डिवाइड होता है तो उसे हम अपान करते हैं ना, अपान एट। ओके, एट वन जा एट, एट फोर जा थर्टी टू, आप कैंसिल करके जो न्यूमरेटर हमारा आता है वही हमारा आंसर यहाँ पे हो जाता है। ओके, तो ये डिवाइड आप ऐसे भी कर सकते हो। तो फोर आया, यहाँ देखो इसमें प्लस है और माइनस, जब प्लस माइनस आपस में डिवाइड होते हैं तो साइन माइनस का ही लेते हैं, ठीक है ना। ऐसे जब माइनस माइनस आपस में डिवाइड होते हैं तो वो दोनों कैंसिल हो जाते हैं, तो पॉजिटिव में आ जाते हैं, ठीक है। तो इस तरीके हम डिवीजन कर सकते हैं। हम पहले इनको अपान में बना लेंगे फिर डिवाइड कर देंगे, ठीक है ना। ये एट, एट फोर जा थर्टी टू, फोर आया और माइनस है तो minus, minus four is the it is answer of this question. Okay, number B, B में देखिए minus fifty six divided by minus fourteen. अब यहाँ पे भी आप पहले आप फ्रैक्शनल आप इस तरह के बना लीजिए। ओके, अब यहाँ देखिए दोनों में माइनस आया तो माइनस माइनस आप कैंसिल कर लीजिए। अब फोर्टीन फोर जा फिफ्टी सिक्स होता है, फोर फोर इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ओके, ऐसे आपका सी में भी हो जाएगा two fifty six divided by sixteen. तो इसको भी जब आप बनाओगे two fifty six upon minus sixteen, minus ऊपर प्लस है तो माइनस ही आएगा, सिक्सटीन सिक्सटीन जा two hundred fifty six, sixteen इसका आंसर हो जाएगा, माइनस सिक्सटीन। ओके, ऐसे आप जो है बाकी क्वेश्चंस का भी डिवाइड कर सकते हैं आप। डी में देखिए zero upon zero upon minus forty seven, zero यदि किसी भी नंबर से डिवाइड किया जाता है, ठीक है ना, किसी भी नंबर से अगर जीरो में डिवाइड देते हैं तो आंसर हमारा जीरो ही आता है, और उसके साथ चाहे माइनस लगा हो या प्लस, लेकिन जीरो के साथ ना तो माइनस होता है ना तो प्लस, सिर्फ जीरो, जीरो ही हमारा आंसर प्रॉपर होगा, ठीक है ना। ऐसे आपका ई डिवाइड करने पर आएगा, एफ आएगा, जी एच आई, सभी क्वेश्चंस हो जाएंगे। अब आप सॉल्व कैसे करेंगे इसको आप यहाँ पे आंसर शीट पे देख भी सकते हैं। ये देखिए कुछ करना नहीं, सिर्फ आपको डिवाइड कर देना है डायरेक्ट नंबर्स से, और प्लस माइनस साइन का भी आपको डिवाइड कर लेना है, ठीक है ना। इस तरीके आपके सारे आंसर्स फाइंड आउट हो जाएंगे। ओके, चलिए अब हम क्वेश्चन नंबर टू की तरफ आते हैं।
Fill in the blanks 470 divided by, यहाँ पे ब्लैंक्स हो गया, आपको फिल करना है कि किससे मैं डिवाइड करूँ कि मुझे 470 मिले। देखिए जब मुझे वही नंबर लाना होता तो सिंपल है कि वन से हम डिवाइड करते हैं, वन से अगर हम डिवाइड करते हैं तो हमको वही नंबर मिल जाता है, क्वेश्चन में भी वही नंबर आ जाएगा। ओके, इसी तरीके आप बी में देखिए, बी में यहाँ पे रॉन्ग फिल हुआ है, इसको आप मत देखिएगा, ठीक है, किसी स्टूडेंट का था बुक्स, उसने गलत फिल किया हुआ है। ओके, चलिए देखिए 168 में किस नंबर से हम डिवाइड करते हैं कि माइनस ट्वेल्व आ जाए, तो ऐसे प्रोसेस में आप इसी ट्वेल्व का इसमें डिवाइड कर दो, ठीक है ना, तो क्लियर हो जाएगा। ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व, ठीक है, और ट्वेल्व फोर जा, क्योंकि फोर is four, twelve four जा फोर्टी एट, फोर्टीन अब माइनस में लाना है तो इसलिए माइनस फोर्टीन, तो माइनस फोर्टीन से जब हम डिवाइड करते हैं किसमें, 168 में, तो आता है क्या, माइनस ट्वेल्व। ओके, सी में देखिए, सी में हम आ, क्या करेंगे, यहाँ पे कौन सा नंबर आप पुट किया जाए, ठीक है, कि माइनस सेवनटीन का इसमें डिवाइड इस नंबर से कर दिया जाए तो आपको टू एट नाइन मिल जाए। तो आप याद रखिएगा आपको पॉजिटिव लाना है, तो यहाँ पहली चीज़ तो माइनस हो जाएगा, पहली चीज़। दूसरी ये कि सेवनटीन का इसी में इंटू कर दीजिए आप, ठीक है, क्योंकि जब ये डिवाइड है ये दूसरी तरफ आएगा तो इंटू ही होगा, इंटू कर देंगे जो नंबर आएगा वही आपका प्रॉपर आंसर हो जाएगा, यानी टू एट नाइन में सेवनटीन से इंटू कर दीजिए। ओके, ये तो आपको आता ही है, इंटू करिए, यहाँ पे नंबर रख दीजिए और माइनस लगा दीजिएगा। ओके, चलिए ऐसे बाकी क्वेश्चंस फिल करने हैं उसको आप खुद से करिए समझ के, तो आपको आ, आएगा, ठीक है ना। ये देखिए यहाँ पे फिल हुआ है ना इस तरीके। डी में देखिए आपका minus five hundred twelve minus sixteen से डिवाइड करने पे होगा थर्टी टू। ओके, चलिए अब इससे थोड़ा सा हार्ड प्रॉब्लम पे आते हैं, यानी अब जो आपको सिंप्लीफाई करना होगा वो बोडमस के रूल पे करना होगा, लेकिन यूजिंग इंटीजर्स, इंटीजर्स के भी रूल को भी इसमें अप्लाई करना होगा। ओके, चलिए देखते हैं। देखिए question number three, simplify the following. A four minus twenty four divided by four into three. अब इसका सिंप्लीफाई हम कैसे करते हैं ये देखिएगा। मैंने भी बताया था कि आप बोडमस का रूल यूज करेंगे, क्लास फाइव में फोर में आप स्टडी किए हैं कि कैसे इसे सॉल्व किया जाता है। बोडमस में क्या होता है, पहले हम ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं, ठीक है ना, फिर उसके बाद ऑफ को, फिर ब्रैकेट्स को, ठीक है ना, ऑफ को, फिर उसके बाद डिवीज़न, फिर उसके बाद मल्टीप्लिकेशन, एडिशन, फिर सब्ट्रैक्शन, ये बोडमस, ठीक है। तो पहले ब्रैकेट्स देखते हैं, तो क्या इसमें ब्रैकेट है, नहीं है ना। फिर उसके बाद हम किस पे आते हैं, ऑफ, ऑफ भी नहीं है। फिर क्या, डिवीज़न, देखिए कहीं डिवीज़न है, यस, ये दो नंबर में डिवीज़न है, तो पहले हम डिवीज़न ही करेंगे, ठीक है। जब हम डिवीज़न यहाँ पे करते हैं तो हमारा क्या आता है, फोर सिक्स, तो इन दोनों का आंसर सिक्स है। बाकी सेम सभी चीज़ें आप लिखिए, लेकिन इन्हीं दोनों को हटा के इनका आंसर लिख दीजिए, क्या, सिक्स, देख लीजिए।
ये स्टेप्स हैं, ओके। बोर्ड मास में डिवीजन, डिवीजन के बाद मल्टीप्लिकेशन चेक करिए कहीं मल्टीप्लिकेशन है, यस, इन दो नंबर में, यानी इनका आंसर लिखिए सिक्स थ्री चा एट्टीन। अब आगे जो भी बचता है वो देख के वही नोट कर लो, ये देख रहे हैं ना। अब फोर से एटीन को माइनस करना, ये इंटीजर्स रूल आ गया, फोर से एटीन माइनस करेंगे तो माइनस फोर्टीन आएगा, ठीक है, ये आंसर हो जाएगा। चलिए इसका सॉल्यूशन आप देखना चाहते हो तो आप यहाँ पे सॉल्यूशन देख लो, ये देखो ये आपकी स्क्रीन पर, ओके, ऐसे इसी स्टेप पे आपको सॉल्व करने हैं। चलिए बी का सॉल्यूशन आपको यहीं समझा देते हैं, क्वेश्चंस भी यहीं पे है। Curly bracket fourteen divided by minus four curly bracket close into minus six. तो सबसे पहले हम करली ब्रैकेट के अंदर को सॉल्व करेंगे इन दोनों को। Fourteen divided by minus four तो डायरेक्टली डिवाइड होगा नहीं, तो इसे अपान में बना लीजिए, ठीक है ना। Fourteen upon minus four divide को हम अपान में भी कर सकते हैं, अभी क्वेश्चन नंबर वन में यही एक्सप्लेन किया। फिर ये इंटू माइनस सिक्स, ये देखिए फोर जो है, फोर और सिक्स टू के टेबल से कैंसिल हो रहा है, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स। फिर ये टू जो आएगा वो ऊपर सेवन को, फोर्टीन को भी सेवन टाइम में कैंसिल कर देगा, टू सेवन जा। फिर बचता क्या है, यहाँ पे माइनस है, यहाँ पे सेवन, तो माइनस सेवन और इसमें माइनस थ्री, तो से माइनस माइनस प्लस हो गया, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, ये आंसर हो जाएगा, ओके। चलिए अब एक क्वेश्चन और देख लेते हैं, सी। सी इस समय आपकी स्क्रीन पर है, देख सकते हैं, थोड़ा सा हमको मूव करके बताना होगा, ठीक है ना। Small bracket minus forty five divided by nine, small bracket close divided by curly bracket minus three into minus one divided by three curly bracket close. Calculate देखिए, नाइन फाइव जब फोर्टी फाइव, आपका क्या आ गया, माइनस फाइव आ गया, ठीक है, ये देख लेना माइनस फाइव, जब हम इसमें दोनों का डिवाइड करेंगे तो माइनस फाइव आएगा, ओके। फिर dividation minus three into minus one, तो पहले आप यहाँ पे देखिए डिवाइड ही करेंगे क्योंकि इनमें भी आपको डिवाइड ही करना होगा पहले, ठीक है, इन दोनों का minus one upon three, three three cancel हो जाएगा, ओके, तो आपका आएगा क्या, minus minus plus plus one. अब उसके बाद यहाँ minus one divided by one, जब आप इससे सॉल्व करेंगे तो आएगा माइनस फाइव, ये आंसर हो जाएगा। ऐसे आपका डी ई एफ बाकी क्वेश्चंस होंगे, देखिए डी भी है, ई भी है, एफ भी है, ओके। चलिए अब चलते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ, question number four, the product of two integers is ninety. देखिए दो नंबर का जो, दो इंटीजर्स हैं जिनके प्रोडक्ट नाइन्टी है, if one of the integers is minus six, अगर उनमें से एक माइनस सिक्स है दूसरा बताइए। ऐसे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है ना। दो प्रोडक्ट का अगर, दो प्रोडक्ट का इंटीजर्स माइनस नाइन्टी है तो माइनस नाइन्टी तो प्रोडक्ट हो गया, एक देगा तो उसी से आप डिवाइड कर लो तो सेकंड आपका आ जाएगा, अदर इंटीजर्स आ जाएगा, minus minus cancel, six six one जा सिक्स, सिक्स फाइव जा, यानी फिफ्टीन क्या है इसका आंसर है, ठीक है। आप सॉल्यूशन देखना चाहते हैं तो यहाँ पे सॉल्यूशन देख सकते हैं, ये देखिए इस समय आपकी स्क्रीन पर है, the other integers question number four is equal to minus ninety divided by minus six, solve कर दीजिए, फिफ्टीन आंसर आ जाएगा, ओके। चलिए next, Question number five, the temperature of a room at twelve noon, यानी दोपहर के समय टेम्परेचर जो है इस twelve degree above zero, zero से एबव, जब भी आपको एबव कहे, ठीक है ना, जीरो से एबव तो यानी प्लस ट्वेल्व डिग्री सेल्सियस है। इज़ द क्लियर? प्लस में। The room temperature decrease at the rate of, rate of two degree Celsius per hour, at what time would the temperature be eight degree Celsius below zero. देखिए जब एबव का है प्लस तो बिलो दे तो माइनस एट, ये तो आपसे ये कहता है कि twelve degree Celsius decrease two percent, two degree Celsius per hour, यानी दो ए वन आवर में टू डिग्री डिक्रीज हो रहा है, तो वो एट डिग्री बिलो जीरो यानी माइनस एट डिग्री तक आने में वो कितना टाइम लेगा और उस समय क्या समय होगा। क्लॉक पे ट्वेल्व नून से स्टार्ट हुआ है। चलिए इस क्वेश्चन का हम सॉल्यूशन देख आपको दिखाते हैं और वहाँ एक्सप्लेन करते हैं। ये देखिए question number five, okay, temperature of a room at twelve noon, twelve noon पे देखा गया तो ट्वेल्व डिग्री सेल्सियस है। ओके, अब temperature of a room after decreasing, जब डिक्रीज हो जाएगा तो माइनस एट डिग्री सेल्सियस, क्यों माइनस एट? क्योंकि below eight degree Celsius below zero का है, इसलिए माइनस एट। अब दोनों में देखते हैं कितनी डिक्रीजिंग हुई, डिक्रीजिंग टेम्परेचर यानी कि ट्वेल्व से माइनस एट आने में कितना डिक्रीज हुआ, twelve degree Celsius minus minus eight degree Celsius. ये स्टेप्स आप इंटीजर्स में जानते होंगे। ओके, कैसे सॉल्व होता है, minus minus plus twelve eight twenty degree, यानी ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस डिक्रीज होगा टेम्परेचर। अब कितना कह रहा टाइम होगा, तो time taken twenty degree Celsius upon two degree Celsius per hour, तो टू से ट्वेंटी कैंसिल हुआ टेन आवर, यानी कि टेन आवर जो है टेन आवर टाइम टेकन होगा, यानी कि डिक्रीज होने में जो टाइम लिया उसने टेन आवर, तो क्लॉक पे उस समय क्या टाइम होगा, the temperature be eight degree Celsius below zero at time, किस टाइम पे हो जाएगा वो, तो टाइम उसमें लगेगा ट्वेल्व नून था, टेन आवर ओवर होगा, तो ट्वेल्व नून के बाद आपका पीएम आता है, तो टेन पीएम उस समय उसका टाइम होगा ten P M minus eight degree Celsius temperature होने पर। ओके, चलिए इस क्वेश्चन को अच्छे से आप दो से तीन बार आप सुनिएगा, समझिएगा और स्क्रीन से आप देखिएगा किस तरीके के सॉल्यूशन का स्टेप्स है। ओके, सॉल्यूशन स्टेप अगर आप समझ जाते हैं तो आपको सॉल्व करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। ओके, क्वेश्चन नंबर सिक्स इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन एक्सप्लेन होगा, बाकी जो क्वेश्चन है वो नेक्स्ट वीडियो में हम आपको प्रिपेयर करके देंगे। Okay, write to five pairs of integers A B, आपको five pairs of integers A B write करना है, वो भी किस बाउंड में, वो भी देखिए, such that A B A divided by B is equal to minus five, यानी ऐसे इंटीजर्स ए बी बताने हैं कि उन दोनों का डिवाइड करने पे आंसर माइनस फाइव है। सिंपल, तो minus ten divided by two solve कर दीजिए, टू फाइव जा माइनस फाइव आया, तो यानी ए और बी का जो इंटीजर्स बनेगा वो माइनस टेन बनेगा और टू बनेगा, ये होगा।
एक आया, अभी वन आया। इसी तरीके आपको कंटिन्यू फाइव लेना है, तो आप कोई भी नंबर ले सकते हो। यहाँ माइनस फिफ्टीन ले लो डिवाइडेड बाई थ्री, अब भी सॉल्व करके देख लो आप, आ रहा है ना माइनस फाइव, माइनस फाइव। अब उसके बाद देखो minus twenty divided by four, four five जा माइनस फाइव आ रहा है, minus twenty five divided by five minus five, okay. ऐसे एक और ले लो, minus thirty divided by five, okay. तब इस तरीके आप जब करते जाते हैं कंटिन्यू तो आपको फाइव पेयर्स मिल जाते हैं, ठीक है। चलिए इसका सॉल्यूशन भी देख लीजिए, रिटर्न फॉर्म में कैसे करेंगे आप, ये देखिए इस समय आपके स्क्रीन पर है। A divided by B minus ten divided by two, okay. Solve करने पे कितना आएगा, ए बी आपका माइनस फाइव माइनस ए आपका इंटीजर्स माइनस टेन, बी आपका टू, ये देखिए A B ten minus ten two. इसी तरीके कंटिन्यू फाइव टाइम्स आप करिएगा, ओके। इस समय स्क्रीन पे सारे सॉल्यूशन के स्टेप्स हैं। ये देखिए ए बी फाइव पेयर्स आपके मिल गए हैं, ठीक है। तो answer five pairs of integers A B minus ten two minus fifteen thirteen, इसी तरीके कंटिन्यू माइनस थर्टी सिक्स तक कर लीजिएगा, ओके। डियर स्टूडेंट, इस वीडियो को आप कंप्लीटली अच्छे से दो से तीन बार समझिएगा, फिर अपने नोटबुक पे सॉल्व कर लीजिएगा, ओके। Thank you.